इंडिया में दोस्तों काफ़ी सारे fitness bands अवेलेबल हैं। आपका बजट जिस प्राइस के अंदर में हो उस प्राइस के अंदर में आपको इंडिया में बहुत सारे फिटनेस band देखने को मिल जाते हैं। अब एक नया ब्रांड अपनी फिटनेस band को लेकर आ रहा है। ओप्पो के बारे में दोस्तों आपने सुना होगा कि इंडिया में करेंटली ये स्मार्टफोन और स्मार्ट वॉचेस को सेल करते हैं और छोटे मोटे और भी अपने कुछ ये एक्सेसरीज को सेल करते हैं। लेकिन अब ये अपना पहला फिटनेस band इंडिया में लेके आ रहे हैं। मैंने आपको कुछ टाइम पहले बताया था कि ओप्पो की एक फिटनेस band इंडिया में आ रही है। तो फाइनली दोस्तों इन्होंने लॉन्च डेट ऑफिशियली अनाउंस कर दी है कि ओप्पो के fitness band इंडिया में कब लॉन्च हो रही है। और दोस्तों इसके सारे फीचर्स मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, उसकी क्या प्राइस हो सकती है, ये सब कुछ मैं आगे आपको बताने वाला हूँ इसी वीडियो में। तो अगर आपको भी एक फिटनेस band लेना है तो ओप्पो अपनी फिटनेस band लेके आ रहा है। वीडियो को पूरा देखिए जिससे एटलीस्ट आपको सारे फीचर्स OPPO Band के पता चल पाए, तो आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको OPPO Band का वेट करना चाहिए या फिर किसी दूसरे कंपनी का आपको फिटनेस band बाय कर लेना चाहिए। सबसे पहले दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर डिज़ाइन वगैरह की, तो ओप्पो का जो ये फिटनेस band है दोस्तों, ये चाइना के अंदर में दो वेरिएंट में लॉन्च है, एक एनएफसी है और एक नॉन एनएफसी के साथ में आता है। तो डिज़ाइन वाइज में भी थोड़ा आपको चेंज दिखेगा। इसका जो डिज़ाइन बेसिकली अगर आप फिटनेस band की बात करोगे तो जैसे कि mi band 5 है या फिर वन प्लस band है, उसी तरह से आपको इसका डिज़ाइन देखने को मिलेगा। लेकिन साइड में दोस्तों आपको एल्युमिनियम की एक रिंग मिलती है जिसमें आपका स्ट्रैप लगा होता है, तो थोड़ा सा डिज़ाइन इसका चेंज टाइप का है। और इसमें आपको डिज़ाइन के मामले में दो तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा। जो ये अभी मैंने आपको मेटल वाला बताया शायद लेडीज़ के लिए, जेंट्स वाला वो डायरेक्टली स्ट्रैप में लग जाता है, जैसे mi band 5 है या फिर वन प्लस band है। तो सिमिलरिटी आपको वैसे ही देखने को मिलने वाली है ओप्पो के band में, कोई यहाँ पर चेंज देखने को नहीं मिलेगा, डिजाइन वाइज बिल्कुल सिमिलर है। और बात हो अगर भाई डिस्प्ले की, तो ओप्पो का जो ये band है इसमें आपको 1.1 इंच की एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है, जिसका स्क्रीन रेजोल्यूशन है one two six into two nine four pixels का। Hundred percent D C I P three colour gamut का भी ऑप्शन आपको देखने को मिलता है और two point five D curve glass का यहाँ पर यूज किया गया है। तो कलर्स वगैरह काफी अच्छे आपको देखने को मिलने वाले हैं OPPO Band में। और इसमें आपको कुछ बिल्ट इन फेस वॉचेस भी देखने को मिलते हैं। अब एग्जैक्ट नंबर नहीं पता है कि कितने फेस वॉचेस इसमें होने वाले हैं, पर डेफिनेटली इसमें आपको फेस वॉच भी देखने को मिलेगा। और भाई एमोलेड डिस्प्ले टच स्क्रीन के साथ में आएगा तो अच्छी बात आपको यहाँ पर एक मिल जाती है। इसके साथ ही साथ अगर बैटरी की बात करें तो OPPO Band में आपको हंड्रेड एम एच की बैटरी देखने को मिलती है और इसमें आपको पोगो पिन कनेक्टर देखने को मिलेगा, जिसकी मदद से आप इसको चार्ज कर पाओगे। बैटरी बैकअप की बात करें तो आपको फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज का बैटरी बैकअप देखने को मिल सकता है OPPO Band में। और दोस्तों इसमें फिटनेस के बहुत सारे फीचर्स आपको देखने को मिलने वाले हैं, जैसे कि इसमें आपको एक्सेलरोमीटर मिलता है सेंसर के अगर बात करें तो पीपीजी हार्ट रेट सेंसर है, एसपीओ टू सेंसर आपको इसमें देखने को मिल जाता है। अब इंडिया में दोस्तों जो मी band काफी ज्यादा पॉपुलर है उसमें खाली एसपीओ टू सेंसर नहीं है, बाकी उसमें सब कुछ आपको देखने को मिलता है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये इंडिया में कॉम्पिटिट कर सकती है सीधा सीधा mi band 5 को, क्योंकि इसका डिजाइन भी अच्छा है और आपको फीचर्स थोड़े ज़्यादा प्रोवाइड कर रही है अगर आप देखोगे mi band 5 से। और इसमें दोस्तों आपको बहुत सारे जो है स्पोर्ट्स मोड भी देखने को मिलने वाले हैं। वैसे चाइना के अंदर में इसका दो वेरिएंट था, एनएफसी और नॉन एनएफसी। तो जो एनएफसी वाला वेरिएंट है उसमें 12 स्पोर्ट मोड था चाइना के अंदर में, लेकिन जब ये स्मार्ट वॉच इंडिया में आएगी तो शायद से इसमें 12 स्पोर्ट्स मोड या फिर उससे ज़्यादा दे सकती है ओप्पो, क्योंकि इंडिया में दोस्तों बहुत सारे फिटनेस बैंड अवेलेबल है। तो कॉम्पिटिट अगर इनको करना होगा तो फीचर्स थोड़े से इनको ज़्यादा जरूर से देने पड़ेंगे। और अगर बात करें यहाँ पर कुछ अदर फीचर्स की, खास करके कनेक्टिविटी के हिसाब से, तो इसमें आपको वेदर अपडेट देखने को मिलेगा, ऐप नोटिफिकेशन मिलेगा, स्टॉप वॉच है, कॉल और मैसेज का अलर्ट देखने को मिलेगा, अलार्म है, म्यूजिक प्लेबैक है, कंट्रोल्स है और फाइंड my phone है, और शायद से आपको कैमरा शटर का भी यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसके साथ ही साथ ये स्लीप मॉनिटरिंग करेगा और आपकी जो स्टेप्स है उनको भी ये काउंट करने वाला है, और आपकी जो कैलोरीज वगैरह है, ये जो जितने भी छोटे मोटे फीचर्स हैं वो सब के सब आपको OPPO Band में देखने को मिलने वाला है। इसके साथ ही साथ OPPO Band में आपको अपोलो 3 चिपसेट का यूज़ किया गया है, और ये जो ओप्पो की फिटनेस बैंड है ये एंड्रॉयड एंड आईओएस के साथ में कनेक्ट हो सकती है, क्योंकि इसमें ब्लूटूथ 5.0 है। तो अगर आपके पास में एंड्रॉयड है या फिर आपके पास में आईफोन है, दोनों के साथ में ये फिटनेस बैंड इजीली कनेक्ट हो सकता है। बस आपको अपने फ़ोन में हे टैप हेल्थ कंपेनियन ऐप को इंस्टॉल करना होगा, सारा डेटा आप सिंक करके देख सकते हो ओप्पो के इस फिटनेस बैंड का। तो दोस्तों यही कुछ फीचर्स होने वाले हैं, और भी बहुत सारे फीचर्स हैं, ज़्यादा डिटेल में बात करूंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। लेकिन दोस्तों ये काफ़ी सारे ब्रांड को इंडिया में कॉम्पिटिट करने वाला है। और बात करें दोस्तों अगर इसके प्राइस वगैरह की, तो इसकी भी प्राइस कुछ बाईस सौ पच्चीस सौ रुपये के आसपास ही होने वाली है OPPO Band की भी। और अब जानते हैं दोस्तों फाइनली कि OPPO Band कब इंडिया में लॉन्च हो रहा है। तो ये दोस्तों 8 मार्च को इंडिया में लॉन्च हो रहा है, तो आप 8 मार्च तक वेट कर सकते हो। इसके बाद में आप डिसाइड कर लेना कि आपको OPPO Band बाय करना है या फिर किसी दूसरे कंपनी का आपको फिटनेस बैंड बाय करना है। प्राइस वगैरह सब कुछ आपको दोस्तों बता दिया। अब आपको रफली आइडिया लग गया होगा कि ओप्पो की ये फिटनेस बैंड में आपको कौन-कौन से फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। तो बस दोस्तों एक छोटा सा अपडेट था, मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ में शेयर किया जाए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को आप जरूर से लाइक करिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करें कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।